नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दूसरी इकाई का पाठ दो दो लघु कथाएँ। तो इसको किसने लिखा है? हरि जोशी ने लिखा है। इनका जन्म उन्नीस को खुड़िया मध्य प्रदेश में हुआ था, ठीक है। और इनको गोयनका सारस्वत सम्मान और वागीश्वरी सम्मान प्राप्त हुए हैं। इनके कुछ प्रमुख कृतियां हैं जैसे कि पंखुरिया, यंत्रयुग, अखाड़ों का देश, भारत का राग, अमेरिका के रंग आदि, ठीक है। और गद्य संबंधी देखिए यहाँ पर दो लघु कथाएं दी गई हैं। प्रथम लघु कथा में जोशी जी ने बताया है कि हमें बुरे काम का फल बुरा ही मिलेगा, अतः बुरे काम नहीं करने चाहिए। और दूसरी लघु कथा में आपने समझाया है कि कठोरता की अपेक्षा विनम्रता अधिक महत्वपूर्ण है। घमंडी का सिर हमेशा नीचा होता है, अतः हमें घमंड नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम नींव पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, बहुमंजिला इमारत की दीवार नींव से उठ रही थी। ठेकेदार नया था, भयभीत सा वह एक तगारी सीमेंट और पांच तगारी रेत के मसाले से ईंटों की जुड़ाई करवा रहा था। अगले दिन अधिकारी महोदय आए। उन्होंने काम के प्रति घोर असंतोष व्यक्त किया। महोदय बोले, ऐसा काम करना हो तो कहीं और जाइए। देखिए क्या हो रहा था यहाँ पर, बहुमंजिला, बहुमंजिला मतलब क्या होता है, कई सारे मंजिला, ठीक है। जैसे बिल्डिंग्स होती हैं, बहुत सारे माले की होती हैं, ठीक है। तो बहुमंजिला मतलब एक दो मंजिला नहीं, कई सारा मंजिला, ठीक है। तो बहुमंजिला इमारत की दीवार नींव से उठ रही थी, मतलब अभी उसका नींव तैयार हो रहा था, ठीक है। ठेकेदार कैसा था, नया था और वो थोड़ा भयभीत, भयभीत मतलब डरा हुआ सा था। उसने क्या किया, देखिए वह एक तगारी सीमेंट और पांच तगारी रेत के मसाले से ईंट की जुड़ाई करवा रहा था। वो क्या कर रहा था, एक तगारी सीमेंट, तगारी मतलब क्या होता है, देखिए जब घर का काम होता है तो जो उसमें जिसमें सीमेंट वगैरह बालू वगैरह उठाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, तगारी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया है कि एक तगारी सीमेंट और पांच तगारी रेत के मसाले से ईंटों की जुड़ाई करवा रहा था। अगले दिन अधिकारी महोदय आए। कौन आए, अधिकारी आए, ठीक है। उन्होंने काम के प्रति घोर असंतोष व्यक्त किया। घोर असंतोष, इसका मतलब क्या, मतलब जो भी काम हो रहा था ना उनको वो अच्छा नहीं लग रहा था, उनको लग रहा था कि अभी कम ही काम हुआ है, मतलब वो उस काम से संतुष्ट नहीं थे। महोदय बोले, मतलब उस अधिकारी ने क्या कहा, किससे कहा, वो जो ठेकेदार था उससे कहा। क्या कहा कि अगर ऐसा काम करना है तो फिर आप कहीं और जाइए, क्योंकि उस अधिकारी को उस ठेकेदार का काम पसंद नहीं आ रहा था, ठीक है।
अब यहाँ पर सेकंड पैराग्राफ देखते हैं। देखिए, अगले दिन सशंकित नए ठेकेदार ने एक तगारी सीमेंट और तीन तगारी रेत के मसाले से ईंटों की जुड़ाई की। फिर अगले दिन क्या हुआ, देखिए नया ठेकेदार आया, वो ठेकेदार तो चला गया। उसने क्या किया, एक तगारी सीमेंट और तीन तगारी रेत के मसाले से ईंटों की जुड़ाई की। संबंधित अधिकारी आए, और कौन आए, अधिकारी आए। उन्होंने नींव की दीवार पर एक निगाह डाली और गर्म हो गए। फिर जब वो अधिकारी आए तो उन्होंने जो नींव की दीवार थी उसके ऊपर देखा और एकदम गर्म, मतलब एकदम गुस्से में आ गए। इस बार ठेकेदार को अंतिम चेतावनी दी, यदि कल तक काम में पर्याप्त सुधार नहीं किया गया तो काम बंद करवा दिया जाएगा। देखिए अधिकारी आए, उन्होंने नींव की दीवार को देखा और वो एकदम गर्म, मतलब गुस्से में भर गए और उन्होंने ठेकेदार को अंतिम चेतावनी दी। अंतिम बार कहा कि अगर कल तक जो काम है उस, अगर ये काम अच्छे से नहीं हुआ, इसमें सुधार नहीं हुआ, तो फिर जो काम है उसको बंद करवा दिया जाएगा। ठीक है, फिर अभी नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए, जब नए ठेकेदार की समझ में बात नहीं आई तो उसने एक अनुभवी ठेकेदार से इस समस्या पर उसकी सलाह चाही। अनुभवी ठेकेदार ने बताया कि ये महोदय रिश्वत चाहते हैं, इसलिए काम में कमी बता रहे हैं। नया ठेकेदार ईमानदार था, वह रिश्वत लेने देने को अपराध समझता था। उसने भ्रष्ट अधिकारी को पाठ पढ़ाने का निश्चय कर लिया। देखिए फिर क्या होता है, जब उस नए ठेकेदार को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ये बार-बार ये जो अधिकारी है ये ऐसा क्यों बोल रहा है कि काम में कमी है, काम में कमी है, तो उसने क्या किया, एक अनुभवी ठेकेदार, मतलब जो जिसके पास अनुभव था, जो ज़्यादा कुछ जानता था, उससे उसने इस समस्या पर समाधान मांगा। मतलब उसने पूछा कि ये बार-बार अधिकारी ऐसा क्यों बोल रहा है, तो उस ठेकेदार ने बताया कि ये जो अधिकारी महोदय हैं ये क्या चाहते हैं, रिश्वत चाहते हैं, इसलिए बार-बार वो काम में कमी बता रहे हैं। तो ये जो नया ठेकेदार था ये क्या था, ईमानदार था, वह रिश्वत लेने और देने दोनों को क्या समझता था, अपराध समझता था। ठीक है, उसने इस भ्रष्ट अधिकारी को पाठ पढ़ाने का निश्चय किया। मतलब उसने ये निश्चय कर लिया कि ये जो भ्रष्ट अधिकारी है मैं इसे सबक सिखाकर रहूँगा। ठीक है, फिर आगे क्या होता है देखते हैं। अगले दिन अधिकारी महोदय निरीक्षण करने आए। ठेकेदार ने उन्हें रुपयों से भरा लिफाफा पकड़ा दिया। अधिकारी प्रसन्न होकर जैसे ही जाने लगे वैसे ही एकाएक वहां उच्च अधिकारी आ गए। अधिकारी महोदय रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए। देखिए अगले दिन क्या हुआ, जब वो अधिकारी आए निरीक्षण करने के लिए, मतलब देखने के लिए कि काम में सुधार हुआ है कि नहीं हुआ है, तभी ठेकेदार ने क्या किया, उन्होंने रुपयों से भरा हुआ लिफाफा उनके हाथों में पकड़ा दिया।
तो जो अधिकारी महोदय थे वो एकदम खुश हो गए और वो वहाँ से जाने लगे। तभी जो उनसे भी बड़े अधिकारी थे, जो उच्च अधिकारी थे, वो वहाँ पर आ गए और जो अधिकारी महोदय थे वह रिश्वत लेते हुए पकड़े गए। वस्तुतः रात में ही ईमानदार ठेकेदार ने अधिकारी महोदय के खिलाफ उच्च अधिकारी के पास शिकायत कर दी थी। उच्च अधिकारी ईमानदार थे। उन्होंने कहा, कुछ एक भ्रष्ट अधिकारियों के कारण ही पूरा प्रशासन बदनाम होता है। उन्होंने भ्रष्ट अधिकारी को दंड दिलवाने का निर्णय ले लिया। सच ही कहा है, बुरे काम का बुरा नतीजा। ठेकेदार और उच्च अधिकारी की ईमानदारी का समाचार चारों तरफ फैल गया। उनका सार्वजनिक समारोह में सम्मान किया गया। क्या होता है, देखिए, जो ठेकेदार रहता है वो रात में ही उच्च अधिकारी को बता दिया रहता है कि ये जो अधिकारी है ये क्या चाहता है, रिश्वत चाहता है। मतलब ठेकेदार ने पहले ही उसके बारे में शिकायत कर दी थी, ठीक है। तो जो उच्च अधिकारी थे वो क्या थे, ईमानदार थे। उन्होंने कहा कि कुछ एक भ्रष्ट अधिकारियों के कारण जो प्रशासन है वो पूरा के पूरा बदनाम होता है, ठीक है। इसलिए उन्होंने क्या सोचा कि ये जो भ्रष्ट अधिकारी है जो रिश्वत चाहता है इसको दंड दिलवाने का निर्णय ले लिया। सच्ची कहा है, बुरे काम का बुरा नतीजा, मतलब जो भी कोई काम बुरा करता है तो उसका नतीजा भी क्या होता है, बुरा ही होता है। ठेकेदार और उच्च अधिकारी की ईमानदारी का समाचार चारों तरफ फैल गया, ठीक है, और उनका सार्वजनिक समारोह में सम्मान किया गया। मतलब कोई समारोह होने वाला था जिसमें उन्हें सम्मानित किया गया, ठीक है। तो ये जो पूरी कहानी हमने पढ़ी, इससे हमें क्या सीख मिली कि हमें कभी भी बुरा काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि बुरे काम का बुरा नतीजा होता है, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरा है जीभ का वर्चस्व। तो चलिए हम इसको भी पढ़ते हैं। पंक्तिबद्ध और एकजुट रहने के कारण दांत बहुत दुस्साहसी हो गए थे। एक दिन वे गर्व में चूर होकर जिह्वा से बोले, हम बत्तीस घनिष्ठ मित्र हैं, एक से एक मजबूत। तू ठहरी अकेली, चाहे तो तुझे बाहर ही न निकलने दे। जिह्वा ने पहली बार ऐसा कलुषित विचार सुना था। वह हंसकर बोली, ऊपर से एकदम सफेद और स्वच्छ हो, पर मन से बड़े कपटी हो। देखिए क्या दिया यहाँ पर, पंक्तिबद्ध और एकजुट रहने के कारण दांत बहुत दुस्साहसी हो गए थे। पंक्तिबद्ध मतलब क्या होता है, जैसे देखिए जो हमारे दांत है वो कैसे एक पंक्ति में है, है ना, और एकजुट मतलब देखिए कैसे ये जो दांत है वो कैसे एकजुट है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इसके कारण जो दांत थे वो क्या हो गए थे, बहुत ही दुस्साहसी हो गए थे। एक दिन वे गर्व में चूर होकर जिह्वा से बोले और एक दिन वे एकदम घमंड के साथ जीभ से बोले, क्या बोले? हम बत्तीस घनिष्ठ मित्र हैं। घनिष्ठ मतलब क्या होता है? एकदम अच्छे मित्र हैं, ठीक है। एक से एक मजबूत। तू ठहरी अकेली, चाहे तो तुझे बाहर ही न निकलने दे। क्या बोला दांतों ने कि हम बत्तीस क्या है? घनिष्ठ मित्र हैं, एक से एक मजबूत। तू ठहरी अकेली, अगर हम चाहे तो तुझे बाहर ही न निकलने दे। जिह्वा ने पहली बार ऐसा कलुषित विचार सुना था और जो जीभ थी उसने पहली बार ऐसे कटु शब्द सुने थे। वह हंस करके बोली, क्या बोली? ऊपर से एकदम सफेद और स्वच्छ हो। देखिए दांत कैसे होते हैं? सफेद सफेद होते हैं। तो जीभ क्या कहती है हंस करके कि ऊपर से एकदम सफेद और स्वच्छ हो, पर मन से बड़े कपटी हो। ऊपर से स्वच्छ और अंदर से काले घोषित करने वाली जीभ वाचालता छोड़, अपनी औकात में रह। हम तुझे चबा सकते हैं, यह मत भूल कि तू हमारी कृपा पर ही राज कर रही है। दांतों ने किटकिटाकर कहा। जीभ ने नम्रता बनाए रखी किंतु उत्तर दिया, दूसरों को चबा जाने की ललक रखने वाले बहुत जल्दी टूटते भी हैं, सामने वाले तो और जल्दी गिर जाते हैं। तुम लोग अवसरवादी हो, मनुष्य का साथ तभी तक देते हो जब तक वह जवान रहता है, वृद्धावस्था में उसे असहाय छोड़कर चल देते हो। फिर क्या होता है, देखिए जो दांत होते हैं वो क्या कहते हैं कि ऊपर से स्वच्छ और अंदर से काले घोषित करने वाली जीभ, मतलब वो जीभ को कहते हैं कि तू हमें ऊपर से स्वच्छ और सुंदर बता रही है और अंदर से काला बताने वाली जीभ, सुन, वाचालता छोड़, मतलब ये जो तू पटर पटर बोल रही है इसको बोलना छोड़, अपनी औकात में रह, हम तुझे चबा सकते हैं, यह मत भूल कि तू हमारी कृपा पर ही राज कर रही है। क्या बोला दांतों ने कि हम तुझे चबा सकते हैं, तू ये मत भूल कि तू हमारी कृपा पर ही राज कर रही है, मतलब मुंह के अंदर है। दांतों ने किटकिटाकर कहा, मतलब दांतों ने एकदम गुस्से से कहा, लेकिन फिर भी जीभ ने नम्रता बनाए रखी, लेकिन उत्तर दिया, क्या उत्तर दिया कि दूसरों को चबा जाने की ललक रखने वाले बहुत जल्दी टूटते भी हैं, मतलब जो दूसरों को चबाना चाहते हैं वो बहुत जल्दी टूटते भी हैं, सामने वाले तो और जल्दी गिर जाते हैं। देखिए जो सामने के दांत होते हैं वो जल्दी गिरते हैं ना, उसके बाद फिर आजू बाजू के गिरते हैं, ठीक है। तुम लोग अवसरवादी हो। फिर जीभ ने क्या कहा दांतों से कि तुम लोग क्या हो, अवसरवादी हो। जब तक मनुष्य जवान रहता है तब तक तुम उसका साथ देते हो, लेकिन जब वो बूढ़ा हो जाता है तब तुम क्या करते हो, तब तुम उसे छोड़कर चले जाते हो।
शक्तिशाली दांत भी आखिर अपनी हार क्यों मानने लगे? बोले, हमारी जड़ें बहुत गहरी हैं, हमारे कड़े और नुकीलेपन के कारण बड़े बड़े हमसे थर्राते हैं। फिर ये जो दांत थे ये भी अपनी हार क्यों माने? क्योंकि दांत क्या समझते थे कि हम क्या हैं, शक्तिशाली हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा कि हमारे जड़ें जो है वो क्या है, बहुत ही गहरी हैं, हमारे कड़े और नुकीलेपन के कारण, मतलब देखिए दांत कैसा होता है, कठोर होता है और नुकीला भी होता है, है ना। इसके वजह से क्या होता है, जो बड़े बड़े हैं वो क्या होते हैं, हमसे थर्राते हैं। थर्राना मतलब क्या होता है, डरते हैं, ठीक है। जिह्वा ने विवेकपूर्ण उत्तर दिया, तुम्हारे नुकीले या कड़ेपन का कार्य क्षेत्र मुंह के भीतर तक सीमित है। विनम्रता से कहती हूँ कि मुझ में पूरी दुनिया को प्रभावित करने और झुकाने की क्षमता है। तो फिर जिह्वा ने विवेकपूर्ण उत्तर दिया। विवेकपूर्ण मतलब सोच समझकर उत्तर देना, ठीक है। क्या कहा जीभ ने कि तुम्हारे नुकीले या कड़ेपन का कार्य क्षेत्र मुंह के भीतर तक सीमित है। मतलब ये जो तुम्हारा नुकीलापन है या फिर ये जो कड़ापन है ये कहाँ तक सीमित है, मुंह के भीतर तक ही सीमित है। मतलब मुंह के अंदर ही जो तुम्हें करना है वो तुम कर सकते हो। मैं तुम्हें विनम्रता से कहती हूँ कि मुझ में पूरी दुनिया को प्रभावित करने और झुकाने की क्षमता है। फिर दांतों ने पुनः धमकी दी। क्या बोले? हम सब मिलकर तुझे घेरे खड़े हैं। क्या बोल रहे दांत कि हम सब मिलकर तुझे क्या है, घेरे घेर कर खड़े हैं, कब तक हमसे बचेगी। जीभ ने दांतों के घमंड को चूर करते हुए चेतावनी दी। क्या चेतावनी दी? कि डॉक्टर को बुलाऊं, दंत चिकित्सक मतलब क्या होता है, दांत का डॉक्टर, एक एक को बाहर कर देगा, मुझे तो छुएगा भी नहीं और तुम सब बाहर दिखाई दोगे। क्या कहा दांत ने कि दंत चिकित्सक को बुलाऊं, वो क्या करेगा और तुम सभी को एक एक को बाहर कर देगा, मुझे तो वो छुएगा भी नहीं और तुम सभी बाहर दिखाई दोगे। घमंडी दांत अब निरुत्तर थे। उन्हें कविता की यह पंक्ति याद आ गई, किसी को पसंद नहीं सकती बयान में, तभी तो दी नहीं हड्डी जबान में। घमंडी दांतों ने आखिर जीभ का लोहा मान लिया। देखिए जो दांत थे वो क्या थे, अब निरुत्तर थे, मतलब उनके पास कोई भी जवाब नहीं था। उन्हें कविता की यह पंक्ति याद आ गई। क्या याद आ गई? देखिए, किसी को पसंद नहीं सकती बयान में, मतलब किसी को भी बयान में सख्ती पसंद नहीं होती है। जैसे आप किसी को गुस्से से बोलते हो तो वो क्या किसी को अच्छा लगता है? नहीं अच्छा लगता। तभी तो दी नहीं हड्डी जबान में, तभी तो भगवान ने जबान मतलब जीभ में हड्डी नहीं दी है, क्योंकि दांत कैसा है, कठोर है, इसलिए वो कैसे घमंड में हमेशा चूर रहता है। लेकिन जो हमारी जीभ है वो कैसी है, एकदम विनम्र है, क्योंकि इसमें हड्डी नहीं है, ये कठोर नहीं है। फिर यहाँ पर लास्ट में क्या दिया है, घमंडी दांतों ने आखिर जीभ का लोहा मान लिया। लोहा मान लिया, इसका मतलब लोहा मानना मतलब क्या होता है, किसी की भी श्रेष्ठता को स्वीकार करना। मतलब जो दांत थे उन्होंने ये स्वीकार कर लिया कि जो जीभ है वो हमसे ज़्यादा श्रेष्ठ है, मतलब हमसे ज़्यादा महान है। ठीक है, तो ये जो पूरी कहानी थी इससे हमें क्या सीख मिली कि जो कठोर होते हैं, जो घमंड में चूर रहते हैं, वो जल्दी गिर जाते हैं, और जो विनम्र होते हैं वो ज़्यादा समय तक रहते हैं। मतलब उनका सभी सम्मान करते हैं, उनको सभी मानते हैं। लेकिन जो कठोर होते हैं, जो हमें हमेशा घमंड करते रहते हैं, उनका जो घमंड है वो बहुत ही जल्दी चूर चूर हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने पार्ट दो कंप्लीट किया। अब हम देखते हैं शब्द वाटिका। तो देखिए यहाँ पर तगारी, तगारी मतलब बड़ा तसला घमेला, कलुषित मतलब अपवित्र दूषित, ललक मतलब लालसा तीव्र इच्छा, अवसरवादी मतलब स्वार्थी मतलबी, और बयान मतलब चर्चा आवाज़ या फिर कथन, मुहावरा है यहाँ पर लोहा मानना मतलब श्रेष्ठता को स्वीकार करना, और रंगे हाथ पकड़ना मतलब अपराध करते हुए प्रत्यक्ष पकड़ना। ठीक है, तो अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।